Hello everyone, welcome back to my podcast stories channel. आज के इस पैंडमिक टाइम में आप सब जानते हो, चाहे महंगाई की बात हो या किसी भी तरह की परेशानी की बात हो, उसमें सबसे टॉप पर नाम आता है मिडिल क्लास का। जी हाँ, मिडिल क्लास एक वो क्लास जिसका कोई आगे नहीं है, जिसका कोई पीछे नहीं है, जिसको एक से लेके जहाँ तक भी हो उस गिनती को पूरा करने के लिए खुद ही जोर लगाना है। मिडिल क्लास फैमिली से होना कोई गुनाह नहीं है, बस सपनों को पूरा होने में थोड़ा वक्त लग जाता है। पर मिडिल क्लास का होना सच मानो तो किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इसमें कभी बोरियत नहीं होती। अब आप सोचोगे कि बोरियत और वो भी मिडिल क्लास वरदान, ये क्या है? अरे भाई, जिंदगी भर कुछ ना कुछ आफत तो लगी ही रहती है मिडिल क्लास वालों की। कोई भी एक दिन ऐसा नहीं होता जो सुख शांति और हंस के निकल जाए। मिडिल क्लास वालों की स्थिति बहुत ही पेनफुल होती है। अब इसे थोड़ा हल्के में लेके चलते हैं, वरना बोझिल लगने लगेगा। ना तो उन्हें तैमूर जैसा बचपन नसीब होता है और ना अनूप जलोटा जैसा बुढ़ापा नसीब होता है। फिर भी अपने आप में इतने उलझे हुए रहते हैं कि 24 घंटे बिजी ही रहते हैं। एक बात और है, मिडिल क्लास का होना अपने आप में एक फायदा भी है। अब आप सोचोगे कैसे? भाई बीएमडब्ल्यू का रेट बढ़ जाए, ऑडी नहीं आ जाए, आईफोन कोई लॉन्च हो जाए, भाई मिडिल क्लास को घंटा भर फर्क नहीं पड़ता। उनके लिए आज भी वही रेट है, कल भी वही रेट है इन चीज़ों का। मिडिल क्लास की आधी जिंदगी ये झड़ते हुए बाल और बढ़ता हुआ पेट, इसी को रोकने में ही निकल जाती है। आप जानते हो इन घरों में पनीर की सब्जी कब बनती है? जब गलती से दूध फट जाए। और ये मिक्स वेज, अमीरों के लिए मिक्स वेज का टेबल पे बैठ के ऑर्डर करना कितना अच्छा लगता है ना। लेकिन मिडिल क्लास पता है मिक्स वेज कैसे बनाता है और कब बनाता है? जब रात की सब्जी बच जाए, फ्रिज में दो तीन सब्जियां बच जाएं, तो इन सबको मिला के मिक्स वेज बना के सर्व कर दी जाती है।
इनके यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक, जूस, फ्रूटी ये तब आते हैं जब घर में कोई बढ़िया वाला रिश्तेदार आ रहा हो। मिडिल क्लास वालों की ना चावल खाने की भी वैरायटी कपड़ों की तरह होती है। डेली वेजेस का, कैजुअल पार्टी वाले, अब भाई कोई आएगा तो बढ़िया चावल बनेगा। अब चाय पत्ती, चाय बन गई तो भाई वो इतनी ईजिली धुलेगी नहीं, ये पूछा जाएगा दोबारा एक घंटे में बन रही है चाय तो उसको ऐसे ही रहने दो, क्योंकि उसका एक एक बूंद तक निचोड़ना मिडिल क्लास वालों के लिए परम सुख की अनुभूति होती है। ये लोग ना रूम फ्रेशनर का इस्तेमाल भी नहीं करते, आप जानते हो। सीधा अगरबत्ती जलाते हैं, पूरे घर में खुशबू हो जाती है। और मिडिल क्लास भारतीय परिवार के घरों में ये गेट टुगेदर ये नहीं होता, सीधा उठा के सत्यनारायण भगवान की कथा होती है। इनका फैमिली बजट इतना स्टिक होता है, सैलरी अगर इकतीस की जगह एक तारीख को आएगी, ये सुनते ही गुल्लक तोड़ दी जाती है। मिडिल क्लास वालों की आधी जिंदगी बहुत महंगा है, ये डायलॉग बोलते बोलते निकल ही जाती है। इनकी भूख भी ना होटल के जो रेट्स होते हैं उस पर डिपेंड करती है। अगर ये गलती से किसी अच्छे होटल में चले गए तो सबसे पहले मेन्यू बुक में फूड आइटम्स नहीं देखेंगे, उनके रेट देखेंगे। मिडिल क्लास वाले ना इश्क करते हैं ना मोहब्बत करते हैं, वो सीधे ही शादी करते हैं। और इनके यहाँ पर लाइफ में कोई वैलेंटाइन नहीं होता। भाई होगा भी कैसे, जिम्मेदारियां जिंदगी भर बजरंग दल की तरह पीछे लगी रहती हैं। अब अमीर लोग तो शादी के बाद हनीमून पे चले जाते हैं, इन मिडिल क्लास वालों का पता है क्या होता है? शादी के अगले दिन टेंट वाले का, बर्तन वाले का, कैटरिंग वाले का, ना जाने बिस्तर वाले का, किस किस का हिसाब किताब करने में कई दिन निकल जाते हैं।
मिडिल क्लास बस ये समझ लो, ये जो सिर पर तेल लगाया जाता है ना, उसी की दो बूंद मुंह पे भी रगड़ लेंगे। मिडिल क्लास है भाई। और एक सच्चा मिडिल क्लास तो वो आदमी गीजर बंद करके तब तक नहाता है, पूरी फैमिली को नहाने के बाद वो घुसेगा और वो तब तक नहाएगा जब तक कि नल से ठंडा पानी आना शुरू ना हो जाए। भाई आखिर गर्म हुआ है, बिल लगा है, बिजली चली है उस पर। अब वो तो सोचेगा मिडिल क्लास आदमी है भाई। रूम ठंडा होते ही एसी का बटन बंद कर देना मिडिल क्लास वाले आदमियों के लिए सबसे पहला काम है। मिडिल क्लास चंदा देने की बात आ जाए तो वो हर बात में नास्तिक हो जाएगा, लेकिन अगर प्रसाद खाने का बात आ गई तो सबसे पहले वो आस्तिक को कहलाएगा। दरअसल मिडिल क्लास उस मंदिर के घंटी के समान है जिसको कोई भी सरकार हो पूरा दम लगा के बजाती है। मिडिल क्लास को आज तक बजट में कुछ भी नहीं मिला। अगर मिला है तो पता है क्या मिला है? ये जो मंदिर में आप जाके घंटी बजाते हो। फिर भी हिम्मत करके मिडिल क्लास आदमी पैसा बचाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन बचा नहीं पाता। एक्चुअलिटी ये है कि मिडल मैन एक तरह से यूं मानो वो जब लंगर लगता है ना, उसकी पंगत लगाई जाती है, लाइन में बैठते होते हैं, उस लंगर के बीच की जगह पर बैठा वो आदमी की तरह है मिडिल क्लास। क्या पूरी सब्जी खीर चाहे इधर से आए चाहे उधर से आए, भाई उस तक आते आते सब कुछ खत्म ही हो जाएगा। मिडिल क्लास वालों को सपने भी ना लिमिटेड आते हैं। टंकी भर गई, अरे मोटर बंद कर दो, गैस पे दूध उबल गया होगा, अरे खड़े होके दूध उबाल लिया करो, अरे चावल जल गया, चावल को खड़े खड़े पका लिया करो। बस इस तरह के सपने आते हैं मिडिल क्लास वालों को। ये मिडिल क्लास लोग जरूर हैं, लेकिन मिडिल क्लास की जो प्रॉब्लम्स है ना, वो बहुत हाई क्लास हैं। ये थी मेरी आज की मिडिल क्लास को लेके चर्चा। आप लोगों का क्या सोचना है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ही बताओगे। इस पर अगर एक दूसरा एपिसोड आपके कमेंट्स पर डिपेंड करता है कि बनेगा या नहीं बनेगा। लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलूंगी फिर एक इंटरेस्टिंग स्टोरी किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक पर एक डिस्कशन। तब तक के लिए गुड बाय।